नमस्कार दोस्तों, आप सबका अपने चैनल पर स्वागत है। आज से हम कुछ एक हिस्ट्री के फैक्ट्स भी साथ साथ में पढ़ते हुए चलेंगे। तो आज का जो हमारा फैक्ट वाला टॉपिक है वो है कि खानवा के युद्ध में राणा सांगा के सहयोगी कौन कौन थे। हम ये जानते हैं कि जो राणा सांगा है उनका जन्म हुआ था चौदह सौ बयासी को। कर्नल टोड ने उन्हें सैनिकों का भग्नावेश कहा है। ये इनकी एक आँख नहीं थी, इनका एक हाथ नहीं था और इनका एक पैर भी ये गवा चुके थे राणा सांगा को, इसलिए कर्नल टोड ने सैनिकों का भग्नावेश कहा था। अब इसमें एक शब्द आया हुआ है पाती पेरवण। मैंने यहाँ लिखा है पाती पेरवण कि जो राणा सांगा थे राजपूताने में इन्होंने किया था पाती पेरवण। तो पाती पेरवण क्या है? ये एक राजपूती परंपरा है। इसमें क्या करते थे कि युद्ध में जाने से पूर्व जो राजा होता था वो बाकी राजाओं को एक आमंत्रण भेजता था कि आप भी मेरे साथ में युद्ध में आइए। तो राणा सांगा ने भी पाती पेरवण की थी, एक छत के नीचे सारे राजपूताने के लोग आए थे। हम ये देखते हैं कि जो खानवा का युद्ध है वो हुआ था सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को। पंद्रह सौ सत्ताईस याद रहता है तो अब आजकल तारीख और महीना भी पेपर में आने लग गया, तो हमें पूरा याद होना चाहिए कि खानवा का युद्ध हुआ है सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को। किस किस के बीच में? बाबर और सांगा के बीच में हुआ है खानवा का युद्ध। किस किस के बीच में? बाबर और सांगा के बीच में। हम यह देखते हैं कि खानवा के युद्ध में राणा सांगा के सहयोगी कौन कौन थे। तो पहला जो मैंने यहाँ सहयोगी लिखा है वो है महमूद खिलजी। महमूद खिलजी कौन था? Ibrahim sorry Mahmud Lodi sorry sorry Mahmud Lodi. तो महमूद लोदी कौन था? इब्राहिम लोदी का भाई था जो उस टाइम तक मर चुका था। दूसरा मैंने आदमी लिखा है हसन खां मेवाती। हसन खां मेवाती था अलवर या फिर कहें मेवा प्रदेश का। और पृथ्वीराज था आमेर का, आमेर का था पृथ्वीराज। आगे जो नाम आते हैं उनमें नाम है कल्याणमल, जो कि बीकानेर के राव जैतसी का पुत्र था। कभी-कभी ऐसा आ जाता है कि ऐसा प्रश्न भी आ सकता है पेपर में कि राणा सांगा का सहयोगी था एक कल्याणमल, वो कहाँ का था? तो अपने कह देंगे बीकानेर। हमसे यूँ पूछ सकते हैं कि राणा सांगा का जो सहयोगी था कल्याणमल, वो किसका पुत्र था या उसके पिता कौन थे? तो राव जैतसी। दूसरा है मालदेव। मालदेव कौन था? जोधपुर के जो राजा थे राव गांगा, उनका पुत्र था मालदेव। फिर अगला नाम है मेदिनी राय, चंदेरी का मेदिनी राय, वागड़ का रावत उदय सिंह, अखेराज देवड़ा था सिरोही का, ईडर के थे राजा भारमल, झाला अज्जा थे सादड़ी के, सहलदी तंवर थे रायसेन के, वीरमदेव थे मेड़ता के। आगे जो नाम आ रहे हैं वो नाम है अशोक परमार जगनेर का, खान जादा है नागौर का। इसके बारे में मैं आपको एक बात बताती हूँ कि खान जादा और जो एक राजा था रायसेन का सलहंदी तंवर, ये दोनों बाद में राणा सांगा को धोखा देकर विश्वासघात करके बाबर के साथ में मिल जाते हैं। फिर अगला नाम है झाला सज्जा, गोगुंदा का था ये, बागड़ का था उदय सिंह, देवलिया का है बाग सिंह और सलम्बुर का है रतन सिंह चुंडावत।
आगे अब ये कुछ एक बातें हैं, तो अब इनमें से पहली बात क्या दी हुई है कि टोड के अनुसार सांगा के साथ में सात राजा, नौ राव और 104 सरदार थे। कितने? सात राजा, नौ राव और 104 सरदार थे। किसने बात बोली? कर्नल टोड ने बात कही थी। किसके लिए? राणा सांगा के साथ में कि ये जो ऊपर मैंने नाम बताए कि महमूद लोदी था, इसके साथ में जो इब्राहिम लोदी का भाई था। अगला कौन था? हसन खां मेवाती, जो कहाँ का था? अलवर या मेवा प्रदेश का। आमेर का पृथ्वीराज, बीकानेर का राव जैतसी का पुत्र था कल्याणमल, जोधपुर के राव गंगा का पुत्र मालदेव, चंदेरी के मेदिनी राय, वागड़ के रावत उदय सिंह, सिरोही के अखेराज देवड़ा, ईडर के राजा भारमल, सादड़ी के झाला सज्जा सॉरी झाला अज्जा, रायसेन के सलहदी तंवर, मेड़ता के वीरमदेव, जगनेर यानी कि यूपी के अशोक परमार। अशोक परमार के बारे में आपको एक बात बता दूँ कि खानवा के युद्ध में जब ये सहायता करता है राणा सांगा की तो इससे खुश हो जाते हैं और अशोक परमार को राणा सांगा जो है वो किसकी जागीर दे देता है? बिजोलिया की जागीर दे देता है। हम पढ़ते हैं किसान आंदोलन तो उसमें बिजोलिया में नाम आता है अशोक परमार, तो ये वही अशोक परमार है। अशोक परमार को जागीर दी जाती है बिजोलिया की, किसके द्वारा? राणा सांगा के द्वारा, जो कि राजा होता कहाँ का है? जगनेर उत्तर प्रदेश का होता है। और क्यों दी जाती है? राणा सांगा की खानवा के युद्ध में सहायता करने के लिए। और नाम है खानजादा जो कि नागौर का था, गोगुंदा का झाला सज्जा, बागड़ के उदय सिंह, देवलिया के बाघ सिंह, सलुम्बर के रावत, सलुम्बर के रतन सिंह चुड़ावत, रायसेन के हैं सलंदी तंवर और गोगुंदा के हैं झाला सज्जा। और मैंने इस पेज पे क्या बात लिखी है? मैंने लिखी है कि बाबरनामा के अनुसार, बाबरनामा में बात आई है कि सांगा के साथ में जो सेना थी ना टोटल, वो कितनी थी? दो लाख बीस हज़ार की सेना थी। ये बात वैसे थोड़ी सही नहीं लगती है, पर अब ये बात दी हुई है अपने टेक्स्ट बुक्स में, पुरानी किताबों में, तो हमें देखनी होगी। तबकाते बाबरी में दिया गया है, वेट, तबकाते यहाँ पे बाबरी नहीं होगा, यहाँ पर आएगा तबकाते अकबरी। तबकाते अकबरी है, तकबा तकबा तबकाते अकबरी के अनुसार कितनी सेना थी राणा सांगा के पास में? एक लाख बीस हज़ार की सेना थी। नागौर के खानजादा और रायसेन के सलहंदी तंवर, ये मैंने आपको बताया था कि जो नागौर का कौन था? खानजादा, और रायसेन का था सलहंदी तंवर। इन दोनों ने राणा सांगा के साथ में विश्वासघात करके बाबर के साथ में मिल गए थे। तो ये हमारी हुई आज की एक शॉर्ट वीडियो पूरी, जिसमें हमने पढ़ा कि राणा सांगा की सहायता किस किस ने की थी या फिर राणा सांगा के सहयोगी कौन कौन थे खानवा के युद्ध में। हम एक बार वापस इन सभी नाम को फटाफट पढ़ लेते हैं, कौन कौन है। महमूद लोदी जो कि इब्राहिम लोदी का भाई है, हसन खां मेवाती जो कि अलवर या मेवा प्रदेश का था, आमेर का पृथ्वीराज, कल्याणमल बीकानेर का, राव जैतसी का पुत्र था, मालदेव था जोधपुर के राव गंगा का पुत्र, मेदिनी राय चंदेरी का, रावत उदय सिंह बागड़ का, वागड़ का, अखिराज देवड़ा सिरोही का, राजा भारमल ईडर, झाला अज्जा सादड़ी, सलहंदी तंवर रायसेन, वीरमदेव मेड़ता। आगे जो नाम दिए हुए थे उनमें से हैं अशोक परमार जगनेर का, खानजादा नागौर, झाला सज्जा गोगुंदा, उदय सिंह बागड़, बाघ सिंह देवलिया, रतन सिंह चुनावत सलम्बर।
और लास्ट में हमने बातें पढ़ी कि तोड़ने के अनुसार कितने राजा, सात राजा, नौ राव, एक सौ चार सरदार थे। बाबरनामा के अनुसार दो लाख बीस हज़ार की सेना तक तबकाते अकबरी तबकाते अकबरी के अनुसार एक लाख बीस हज़ार की सेना। धोखा किस किसने दिया राणा सांगा को? नागौर के खानजादा और रायसेन के सलहंदी तंवर को। एक और बात आती है कि जो हमने ऊपर एक तो पढ़ा था झाला अज्जा, झाला अज्जा हमने कहाँ का पढ़ा था? सादड़ी का। एक बात आती है कि हुक्म चंद के अनुसार, किसके अनुसार? हुक्म चंद के अनुसार, हुक्म चंद, इसके अनुसार ये क्या कहता है कि जो कि काठियावाड़ का था कौन? ये काठियावाड़ का बताता है, किसे बताता है ये? अज्जा को। कहता है काठियावाड़ का कौन था? अज्जा था, जो कि राणा सांगा का सहयोगी था। तो इसी के साथ में ही हमारी आज की वीडियो यहाँ ख़त्म होती है। कल हम फिर आएंगे एक नए फैक्ट के साथ में और कुछ नए टॉपिक के साथ में। Jai Hind, jai Bharat.